आपने मुझे बात रखने के लिए अउसर दिया हैं जिसलिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ इस नए साउसद भवन में मैं आप सभी मानने साउसदों का भी रज़ाई से स्वागत करता हूँ यह अउसर कई माइनों में अभुत पूर्वा है आजहादी के अमृत काल का यह उशा काल है और भारत अनेक सिद्धियों के साथ नए संकल्प लेकर के नए भवन में अपना भविष्वत ताय करने के लिए आगे बढ़ रहा है विज्ञान जगत में चंद्रयान तीन की गगन चुम्बी सफलता हर देश वाजी को गर्व से खर देती भारत के अध्रक्स्ता में जी ट्वेंटी का असाधारन आयो ज़़ाई विश्व में इच्छित प्रभाव इस अर्थ में ये अध्वित्य उप्लद्या हासिल करने वाला एक अउसर भारत के लिए बना इसी आलोग में आज आधुनिक भारत और हमारे प्राचीन लोकतंत्र का प्रतीक नए संसद्धोन का शुभारम हुआ है सुकत संयोग है कि ये गनेश चतुर्धी का शुभत दिन है गनेश जी शुभता और सिद्धी के देवता है गनेश जी विवेक और ज्ञान के भी देवता है इस पावन दिवस पर हमारा ये शुभारम संकल्प से सिद्धी की और एक नए विश्वास के थाथ यात्रा को आरंब करने का है आज हादी के हम रितकान में हम जब नए संकल्पों को लेकर के चल रहें तब अब जब गनेश चतुर्धी का परवा आज है तब लोकमान्य तिलक की याद आना बहुत स्वाभावी था आज हादी के अंदोलद में लोकमान्य तिलक जी ने गनेश उत्षव को एक सारवजेनी गनेश उत्षव के रूप में प्रस्थाबित करके पूरे राष्ट में सुराज्य की अहले जगाने का माध्यम बनाया था लोकमान्य तिलक जी ने गनेश पर्व से सुराज्य की संकल्पना को शक्ति दी उसी प्रकार से आज ये गनेश चतुर्थी का पर्व लोकमान्य तिलक जी ने स्वतंत्र भारत सुराज्य की बात नहीं थी आज हम सम्रुद्ध भारत गनेश चतुर्थी के पावन दिवसपर उसकी प्रेणा के साथ आगे बढ़ रहे हैं सभी देश वासियों को इस अवसर पर फिर एक बार मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज सम्वत्षरी का भी परव है यह अपने आप में एक अधवुत परंपरा है इस दिन को एक प्रकार से शमा वानि का भी परव कहते हैं आज मिच्छामी दुकडम कहने का दीन है यह परवा मन से कर्म से वचन से अगर जाने अंजाने किसी को भी दुक पहुंचाया है तो उसकी शमा याचना का अउसर है मेरी तरब से भी पूरी मिनम्रता के साथ पूरे रदय से आप सभी को सभी सांसर सदस्यों को और सभी देश वास्यों को मिच्छामी दुकडम आज जब हम एक नई शुरुवात कर रहे हैं तब हमें अतीत की हर कड़वाट को भूला कर आगे बढ़ना है इस पिरिट के साथ जब हम यहां से हमारे आत्रण से हमारे वानी से हमारे संकल पहुसरे जो भी करेंगे देश के लिए रास्त के एक एक नागरी के लिए वो प्रेणा का कारण बनना चाहिए और हम सब को इस दाईत्व को निभाने के लिए बर्षक प्रयास भी करना चाहिए आदने अद्दक जी यह भवन नया है यह सब कुछ नया है सारी व्यवस्ताएं नहीं यहां तक आपके सब साथियों को भी आपने एक नए रंगरूप के साथ प्रस्तूत किया है सब कुछ नया है लेकिन यहां आज़े चुन्नुआ संसुद भबन रस रीकोनेस इतिहास पालटीला पूरूना संसुद भबल आज़े चुन्नुआ संसुद भबल रे स्वतंद र अधिवेसन है बह फटो सेसन पाई उभाई लोको सभा और आज़े सबार सदस्यों एकाठी हुदले लोको सभा राज़े सबा सदस्यों को ग्रूप फटो उठाए जी दिनीटी ग्रूप ने फटो सेसन हुई जिला तसको जोडता है और जब आज हम नए सदन में प्रवेश कर रहे हैं संसदिय लोकतंत्र का जब यह नय अग्र पवेश हो रहा है तो यहां पर आजहादी की पहली किरन का साक्षी जो आने वाली पीडियों के भी प्रेणा देने वाला है वैसा पवित्र सैंगौल और यह वो सैंगौल है जिसको भारत के प्रधाम प्रधान मंत्री पंडित नहरू का स्पर्ष होगा था यह पंडित नेरू के हाथों में पूजा विज़ी करकर के आजहादी के परवका प्रारंब हुआ था और इसलिए एक बहुत महत्वक्वा अतीज को उसके साथ सैंगौल हमें जोडता है तमिल नाडू की महान परंपरा का वो प्रतीख तो है ही देश को जोड़ने का भी देश की एकता का भी वो प्रतीख है और हम सभी मान्य सांसदों को हमेशा जो पवित्र सैंगौल पंडित नहरू के हाथ में शोभा देता था वो आज हम सब की प्रेणा का कारण बन रहा है इससे बड़ा गरों क्या होता है अधनियत दग जी नए संसद्धवन की भविता आधनिक भारत के महिमा को भी मंडित करती है हमारे स्रमीक हमारे इंजिनियर्स हमारे कामगारों उनका पसीना इसमें लगा है और कुरोना काल में भी उन्होंने जिस लगन से इस काम को किया है क्योंकि मुझे कारिय जब चल रहा था तब उन स्रमीकों के बीच आने का बार बार मौका मिलता था और खास करके मैं उनके स्वास को लेकर के उनसे मिलने आता था लेकिन ऐसे समय भी उन्होंने इस बहुत बड़े सपने को पूरा किया आज मैं चाहूंगा घ्रम सब हमारे उन समिकों का हमारे हून कामगारों का हमारे इंजिनियर्स का रदय से धन्यवाद करें रदय से जो उनके द्वारा है निर्मित भावी पीडियों को पेना देने वाला और तीस हजार से जादा समित बंधों ने परिशम किया है पसिना बाहा आया है इस भव्य वबस्ता को खड़ी करने के लिए और कई पीडियों के लिए यह बहुत बड़ा योग दाता है मैंने अद्धिक जी मैं उन स्रम्योगियों का नमन तो करता ही लेकिन एक नई परंपरा का प्रारंब हो रहा है इसका मुझे अतनता है इस सदर में एक डिजिटल बूक रखी गई है जिजिटल बूक में उन सभी स्रम्योगों के पूरा परिचे इसमें रखा गया है ताकि आने वाली पीडियों का पता चलेगा कि हिंदुस्तान के किस कौने थे कौन समीटे आकर के इस अब इमारत को याने उनके पसीने को भी अमरत्व देरे का प्रयांस इस सदन में हो रहा है ये एक नई शुरुवात है शुभ शुरुवात है और हम सब के लिए गर्व की शुरुवात है मैं इस अबसर पर 140 करोड देश वाचों की तरफ से मैं इस अबसर पर लोग कंत्र की महन परंप्रा की तरफ से हमारे इन समिकों का अभिन्नक करता है आदे निर्थ्यक जी हमारी यहां कहा जाता है यद धावो तद भवती और इसलिए हमारा भाव जैसा होता है वैसे ही कुछ गटित होता है यद भावो तद भवती और इसलिए हम जैसी भावना करते हैं और हम जैसी भावना करके यह प्रवेश किया है कुझे विस्वात है भावना भीतर जो होगी हम भी वैसे ही खुद भी बनते जाएंगे और वह बहुत बड़ी स्वाबावी है भवन बडला है जैसे जाएंगा भाव भी बनना चाहिए भावना भी बनना चाहिए संसत रास्त थेवा का सरवोच्च स्थान है यह संसत दलहित के लिए नहीं है हमारा समिधान निर्मादाओं ने इतनी पवित्र संस्था का निर्माद दलहित के लिए नहीं सिर्फ और सिर्फ देश हित के लिए के लिए नए भवन में हम सभी अपने बानी से विचार से आचार से समिधान के जो स्पिरिट उन मांदनों को लेकर लेगे नए संकल्पों के अनुसार नभी भाव को लेकर लेकर लेगे दाशा करता हूं अद्धिया आप कल भी कह रहे थे आज भी कह रहे थे कभी स्पस्ट कह रहे थे कभी थोड़ा लपेट कर भी कह रहे थे हम सांसदों के वहवार के समझ देए मैं मेरी तरफ से आपको आश्वसन देता हूं कि हमारा पूरा प्रयास रहेगा और मैं चाहूंगा कि सदन के नेता के नाते हैं हम सभी सांसर आपकी आशा अपक्षा में खरे उतरें हम अनुशासन का पालन करें देश हमें देखता है आप जैसा दिशान दिर्देश करें लेकिन मानिया देख जी अभी चुनाव तो दूर है और जितना समय हमारे पास बचा है इस पार्लेमेंट के मैं पक्का मानता हूं कि यहां जो ब्यहवार होगा ये निर्धारित करेगा कि कौन यहां बैठने के लिए वेहवार करता हूँ और कौन वहां बैठने के लिए वेहवार करता हूँ जो वहां ही बैठे रहना चाहता है उसका वेहवार क्या होगा और जहां जो यहां आकर के प्विश में बैठना चाहता है उसका विह हो और क्या होगा इसका फर्क बिल्कुल आने वाले महिनों में देश देखेगा और उनकी बरताओं से पता चलेगा यह मुझे पुरा भी स्वास है आदेनियत देख जी हमारी यहाँ बीदों में कहा गया है सम्मिच्चहर सब्रता भुत्वा बाचम बदत भदर्या अर्था हम सब एकमत होकर एक समान संकल्प लेकर कल्यान करी सार्थक समवात करे यहां हमारे विचार अलग हो सकते हैं दिमर्श अलग हो सकते हैं कि लेकिन हमारे संकल्प एक जूठ ही होते हैं एक जूठ ही रहते हैं और इसलिए हमें उसकी एक जूठता के लिए भी भरपूर प्यास करता रहना चाहिए कि आदेनियत देख जी हमारी संसत ने कि राष्ट के तमाम बड़े अवसरों पर ही कि इसी भावना से काम किया है न कोई इधर का है न उधर का है सब कोई राष्ट के लिए करते रहे हैं मुझे आशा है इस नई सरुवात के साफ इस संवादिय के वातावण में अब इस संसत के पूरे डिबेट में हम उस भावना को जितनी जादा मजबूत करेंगे हमारी आने वाले पीडियों को अवश्य हम प्रेणा देंगे संसत ये पनंपराओं की जो लक्षमन रेखा है उन लक्षमन रेखा का पालन हम सब को करना चाहिए और वो स्पिकर महोदई के अपिक्षा को हमें जुरूर पुरा करने की कोशिश कर दीशी आधनिया अध्यक जी लोग तंत्र में राजनीती नीती और शक्ति का इस्तेमाल इस समाज में प्रभावी बड़लाव का एक बहुत बड़ा माध्यम होता है और इसलिए स्पेस हो या स्पोर्ट्स हो स्टार्ट अप्स हो या सिल्फ इल्फ ग्रूप हो हर छेत्र में दुनिया भारती या महलाओं की ताकत देख रही है जी ग्वेंटी की अध्यक्ता विमेंड लेड डेवलप्मेंट की चर्चा आद दुनिया इसका स्वागत कर रही है स्विकार कर रही है दुनिया समझ रही है कि सिर्ब महलाओं की विकास की बात इनप नहीं है हमें मान उजाद की विकास यात्रा में उस नए पड़ाओं को अगर प्राप्त करना है राष्ट के विकास यात्रा में हमने दहीं मंजिलों को पाना है तो यह आवश्चक है कि विमेन लेट डेवलप्मेंट को हम बल दें और G20 में भारत की इस बात को विश्व ने स्विकार किया है महिरा स्थक्तिक गण की हमारी हर योजना ने महिला नेत्रुत्व करने की दिशा में बहुत सार्थक कदम उठाए है आर्थिक समावेश को ध्यान में रखते हुए जंदन योजना शुरू की पचास करोड लाभारतियों में ऐसे भी अधित्तम महिला बैंक एकाउंट के धारक बनी है यह अपने आप में बहुत बड़ा परिवर्तन भी है नया विश्वात देता है जब मुद्रा योजना रख्शन यह देश घर्व कर सकता है कि उसमें बिना बैंक गारंटी दसलाक रुपिय की लोन देनी की योजना और उसका लाब पुरे देश में सबसे जादा महिलाओं ने उठाया महिला एंटर्पिनर का एक पूरा बातावां देश में नजर आया पी-एम आवास योजना बक्के घर ये भी उसकी रजिस्ट्री ज्यादा तर महिलाओं के नाम हुई महिलाओं का मालिकाना हक बना आदेनिय अद्धिक जी हर देश की विकांस यात्राव है ऐसे माइस्ट्रों आते हैं जब वो गर्व से कहता है कि आज के दिन हम सब ने दया इतिहास रचा है ऐसे कुल पल जीमन में प्राप्त होते हैं और आदरिय दिग जी नए सदन के प्रथम सत्र के प्रथम भाशन में मैं बड़े विश्वास और गर्व से कह रहा हूँ कि आज की ये पल आज का ये दिवस संबत सरी हो गणिश चतिव्थी हो उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्दिन करने वाला सभाएं हम सब के लिए पल गर्व की पल है अनेक वर्षों से महिला आरक्षण के समझ में बहुत चर्चाय हुई है बहुत बाद विवाद हुई है महिला आरक्षण को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए है 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था अतल जी के कारकाल में कई बार महिला आरक्षण का बिल पेश किया गया कई बार लेकिन उसे पार कराने के लिए हांकडे नहीं जुटा पाए और उसके कारण वो सपना अधुरा रह रह रहा महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्तिक अउप्योग करने का वो काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चूना है एक बार फीर हमारी सरकार ने इस दिशा में कदम बढ़ाया है कली केमिनेट में महिला आरख्षान वाला है जो विधैक है उसको मंजूरी दी गई है आज 19 सितंबर की ये तारीख इसी लिए इतिहास में अमरत्व को प्राप्त करने जा रहे हैं आज जब महिलाएं हर सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही हैं नेत्रुत्व कर रही हैं तो बहुत आवशक है कि नीती निर्धारण में पालिसी मेकिंग में हमारी माताएं बहनें हमारी नारी शक्ती अधिक तम योगदान दें जादा से जादा योगदान योगदान ही रही वे महत्वपुन भूमी का निभाय आज इस अइतिहासिक मोके पर नए संसद भवन में सद्धी सदन की सदन की पहली कारवाई की रुप्र उत्तारवाई के अवसर पर देश के इस नए बदलाव का आवान किया है और देश की नारी शक्ती के लिए सभी साउसद मिल करके नए प्रविश्द्वार खोल दें इसका आरम हम इस महत्म को नेड़े से करने जा रही है विमेन लेट डेवलप्मेंट के अपने संकल्प को आगे बढ़ाते हुए हमारी सरकार आज एक प्रमूख संबिधान संसोधन विदेग प्रस्तुत कर रही है इस विदेग का लक्ष लोकसभा और विदान सभाओं में महिलाओं की भागिदारी का विस्तार कर देखा है नारी शक्ती बंदन अदिनियम नारी शक्ती बंदन अदिनियम इसके माद्दम से हमारा लोकतंत्र और मजबूत होगा मैं देख की माताओं बहनों बेटियों को नारी शक्ती बंदन अदिनियम के लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा मैं सभी माताओं बहनों बेटियों को आस्वस्त करता हूँ कि हम इस बीर को कानून बनाने के लिए संकल्प बद्द है मैं इस सदन में सभी साथियों से आग्र पुर्वक निवेदन करता हूँ आग्र भी करता हूँ और जब एक पामन शुरुवात हो रही है पावक विचार हमारे सामने आया है तो सर्वसम्मती से जब ये बीर कानून बनेगा तो इसकी ताकत अनेग गुना बढ़ जाएगी और इसलिए मैं सभी मान्य सांसदों से दोनों सदन के सभी मान्य सांसदों से इसे सर्वसम्मती से पारित करने के लिए प्रार्थना करते हुए आपका आभाय व्यक्त करता हुए इस नए सदन के प्रथम सत्र में मुझे आपने मेरी भावनाओं को व्यक्त करने का अउसर्विया बहुत बहुत धन्यवाद।